असलाम अलेकुम एवरिवन वेलकम तो कोकनी बाइट्स प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब तो आज की स्पेशल रेसिपी है मुंबई स्टाइल मतन कीमा तो उसके लिए जो इंग्रियेंस लगेंगे वो यह है तो हमें कीमा बनाने के लिए जो इंग्रियेंस लगेंगे सबसे पहले हम सिब कीमे को उबालने के लिए इंग्रियेंस जो लगेंगे वह हम बता रहे है यह मतर जो हमने फ्रोजन योज़ किया है और यह है कीमा अधा कीमा डालेंगे कीमा अधा राज्चे से वाश किया हुआ था इसमें हम सोवा की भाजी डालेंगे बारीक चौप करके अब इसमें हम अधारेट कर लोगे इन सब को हम नमक डालकर दो सीटी दो सीटी लेकर अबार लेंगे तो हमें कीमा बनाने के लिए जो आगे की इंग्रिडियेंस लगे सबसे पहले तीन टमाटर कोतमेर और ये दो तीथी वाली मिर्ची है सुखे मसाले के लिए धनिया पाउडर हल्दी काले मिर्च जीरा और प्रसन का पेस्ट बाड़ा एक चमच इन सब ही को हम मिक्सर में पीस लेंगे और एक पेस्ट बना लेंगे ये हमें कीमा मसाला बनाना जैसे मुंबई में फेमस कीमा जो मिलता है उसकी रेसिपी है अब जरूर ट्राइ कीचिए इन सारे मसालों को भी समेट करके एक फाइन सा पेस्ट बनाएंगे तो देखे ये मसाला रेड़ी है अगी का प्रोसेस हम देख लेते हैं तो अब हमने गैस पे एक कड़ाई चड़ा ली है अब उसमें दो चमच तेल हमने इसमें थोड़ा घी भी एड़ कर रहा है थोड़ी टेस्ट के लिए अब हमारा तेल गरण हो चुका है अब हम उसमें डालेंगे दो बड़े प्यास फाइंडी चॉप कांदे को अच्छे से भून लेंगे अब इसमें आप अपने टेस्ट की साब से हरी मिर्ची एड़ करें मिर्ची को सरीफ पीछ में से स्लिट करना है अब हम इसमें अपना ग्राइंड किया हुआ पीस्ट फ़रा मसाला डाल देंगे मसाले को अच्छे से भूनने तक हम इसे पकने रखेंगे डब कर इसे 5-10 मिंट पका लेंगे चल यह देख लेते हैं मसाला कैसा पका है अब देख सकते हैं तेल चूट चूट चुका है मसाल अच्छे से भून गया है कलर भी बहुत बढ़िया आया है अब इसमें कीमायत कर अब इसे अच्छे से मिक्स करके 15-20 मिंट के लिए धक कर बखने देख स्लो गैस पर चलिए देखते हैं कीमा कैसे पका है तेल कैसे साइट चोड़ रहा है लेट्स डिश आउट तैयार है हमारा कीमा सर्व विद लव मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अला हाफिस